नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर आनंद भारद्वाज, आपका जाना पहचाना Vastu Consultant, और आप मुझे पहचानते हैं आज से नहीं, बरसों से, लंबे समय से। और इसलिए पहचानते हैं क्योंकि डॉक्टर आनंद भारद्वाज आपको वास्तु का वो पहलू दिखाता है जहां पर विज्ञान आता है, जहां साइंस आती है, अंधविश्वास और वहम हट जाते हैं साइड्स में। स्पेशल टॉपिक लेता हूं आपके लिए टॉयलेट के बारे में, क्योंकि आजकल साथियों टॉयलेट बनाते हैं तो टॉयलेट भी आपको बताएं, एक नॉर्मल सा टॉयलेट 10, 20, 50 हज़ार से शुरू होकर के 5 लाख, 10 लाख, 20, 20, 50, 50 लाख के टॉयलेट बन जाते हैं। हर कोई अपनी अपनी कैपेसिटी के हिसाब से टॉयलेट बनाता है। कोठियों में, बड़े बड़े मकानों में, छोटे मकान में भी टॉयलेट बनाए जाते हैं, लेकिन वास्तु के हिसाब से जो टॉयलेट होता है यहाँ पर आकर फंस जाते हैं। साथियों, अगर आप नया मकान बना रहे हैं तो आप मेरी एडवाइस ले सकते हैं। वैसे तो आपको मैंने वास्तु के बारे में हर चीज़ बताई हुई है और बहुत सारे लोग, हज़ारों नहीं लाखों लोगों ने वास्तु के वीडियो मेरे देख देख कर अपने मकान बना लिए। लेकिन अगर बड़ा खर्चा कर रहे हैं आप और आपको लगता है कि बड़ा खर्चा हो, कहीं गलती हमसे ना हो जाए, दिशाएं देखने में गलती ना हो जाए, पोजिशनिंग, प्लेसमेंट, कलर, पेंट, किसी चीज़ में गलती ना हो जाए, तो आप मेरी कस्टमाइज सर्विस भी अवेल कर सकते हैं, जो कि पेड होती है, जिसकी आपको पेमेंट करनी पड़ती है। यदि आप मेरी सर्विस ले रहे हैं, मेरा समय यूज़ करते हैं और मेरा ज्ञान, बुद्धि, विवेक और मेरा साथ साथ जो है एक्सपीरियंस भी आप यूज़ करते हैं। तो यदि आप जानना चाहते हैं टॉयलेट के बारे में, कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि कोई टॉपिक जो है ख़त्म हो पाया। वास्तु तो चलता रहता है, चलता रहता है। कुछ टॉपिक ऐसे हैं जिसके ऊपर मैंने कितनी वीडियो बनाई तब भी मेरे पास सवाल आते चले गए। आज फिर ऐसा ही सवाल मेरे पास आया है कि भारद्वाज जी, मेरा प्लॉट सीधा नहीं है, आपने सीधे प्लॉट के बारे में वास्तु में टॉयलेट का जो इंटीरियर होता है, WC latrine की सीट कहाँ है, पानी कहाँ पर आए, नल कहाँ पर आए और शॉवर कहाँ पर आए और वहाँ पर जो है हाथ धोने के लिए वॉश बेसिन कहाँ आए, ये आपने सीधे प्लॉट के तो बहुत वीडियो बना दिए। सर एक वीडियो बना दो प्लीज़ घूमे हुए प्लॉट का। आज वही वीडियो बन रहा है, एक नहीं लाखों लोगों की तमन्ना आज पूरी होगी। मेरे इस वीडियो पर चलती रहिए आखिर तक। अगर जानना चाहते हैं कि अगर प्लॉट घूम गया है, कार्डिनल डायरेक्शन पर नहीं है, मैंने टॉपिक लिखा हुआ है बोर्ड के ऊपर, तो आज आपको मैं इस बात से रूबरू कराऊंगा कैसे बनाएं टॉयलेट।
देश विदेश में डॉक्टर आनंद भारद्वाज एक पॉपुलर सेलिब्रिटी के रूप में अपनी पहचान बना चुके हैं। डॉक्टर भारद्वाज विश्व के highest qualified vastu consultant, vastu consultancy के क्षेत्र में विभिन्न संस्थाओं, मंत्रियों, विशिष्ट व्यक्तियों, अधिकारियों और संतों से 200 से भी ज्यादा अवार्ड से सम्मानित और सुशोभित। डॉक्टर आनंद भारद्वाज यानी वास्तुशास्त्र के एनसाइक्लोपीडिया।
साथियों नमस्कार। आज बात चल रही है हमारी टॉयलेट के बारे में और टॉयलेट के उस पहलू के बारे में जिसके बारे में आपको ज्ञान नहीं मिला पूरी तरह से किसी भी वास्तु की वीडियो पर। मैंने वीडियो बहुत सारे बनाए हैं, घूमे प्लॉट की बनाए बहुत पहले, लॉन्ग बैक, बहुत साल पहले। आज फिर से हम चर्चा करने वाले हैं टॉयलेट के इंटीरियर के बारे में। उसकी WC कहाँ पर आएगी, लेटरिन की सीट कहाँ पर, हाथ धोने के लिए नल कहाँ पर आएंगे, नहाने का शॉवर कहाँ पर आएगा, बेदिंग एरिया कहाँ पर आएगा और वहाँ पर आपका वॉश बेसिन कहाँ पर आएगा। जी हाँ, घूमे हुए प्लॉट के बारे में थोड़ा सा टेक्निकल हो जाता है जब सवाल। जब हम सीधे टॉयलेट की बात करेंगे, वॉशरूम की बात करेंगे, वो तो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। मैंने अभी शायद 1-2 महीना पहले भी मैंने इसके बारे में वीडियो डाली थी, पूरी की पूरी सीरीज चली थी पार्ट्स में, 3 पार्ट्स में, लेकिन तब भी छूट गया था मुझसे एक पहलू। कुछ ऐसे अभी टॉपिक हैं वास्तव में जिनको हम खींच जितना लंबा हम जो है लेके जाएँ, जितना भी इसके बारे में बताएँ, ख़त्म नहीं होते। उसमें से भी सवाल में से सवाल निकलते आते हैं। कहते हैं कि बात निकलेगी तो दूर तक जाएगी। जी हाँ, जाती है दूर तक। अब देखिए क्या बात है यहाँ पर। आज हम बात करने वाले हैं घूमे हुए प्लॉट के बारे में। सबसे पहले तो देख लो कि घूमा हुआ प्लॉट क्या होता है। एक तो प्लॉट हो गया बिल्कुल सीधा, जिसके अंदर जो है नॉर्थ सामने ऊपर आ गया, इधर ईस्ट आ गया, वेस्ट आ गया एंड साउथ आ गया, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। ये तो हो गया कार्डिनल प्लॉट, इसको बोलते हैं कार्डिनल प्लॉट। बिल्कुल जो है सीधा सीधा दिशाओं के ऊपर होता है। लेकिन इस तरह के प्लॉट बहुत कम होते हैं, 20-30% भी प्लॉट ऐसे नहीं मिलते हमें। ज़्यादातर प्लॉट घूमे हुए मिलते हैं। अब जो घूमे प्लॉट होते हैं उन्हें वो कैसे होते हैं, उसमें दिशाएं जो है बिल्कुल सेंटर में नहीं होती, वो दिशाएं होती हैं कॉर्नर में। यानी जैसे यहाँ पर मान लिया हमने नॉर्थ आ जाता है तो इधर ईस्ट आ जाएगा और इधर साउथ आ जाएगा, इधर वेस्ट आ जाएगा, यानी उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम, इस तरह से दिशाएं होती हैं बहुत बार। और ऐसे केस के अंदर जो है वास्तु के हिसाब से डिसाइड करना थोड़ा सा मुश्किल पड़ जाता है, जब तक कि किसी ज्ञानी वास्तु शास्त्री ने, जैसे मतलब मैं आपको बताता हूँ, जब तक मैंने आपको इसके बारे में पूरी तरह से ना बताया हो। अब देखिए, मैं ऐसा ही केस लेता हूँ जो कि दिशाओं से घुमा है। आज अब चलते चलते एक बात, सबसे पहले एक बात आपको बता दूं कि प्लॉट घूमता कैसे है। ये देखिए, हो सकता है कि आपका प्लॉट ऐसे ना हो। बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक शुरू हो गया, बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक शुरू हो गया और आपको भी इंटरेस्ट आना शुरू हो गया। अब टिपिकल केस के बारे में बात कर रहे हैं हम। सबसे पहले तो डिसाइड करो कि प्लॉट घूमा है या नहीं घूमा है, घूमा है तो कितना घूमा हुआ है। साथियों देखिए, ये जो प्लॉट है ये भी प्लॉट घूमा हुआ है, जिसमें कि नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट यहाँ पर आ रहे हैं। ये भी प्लॉट घूमा हुआ है, सीधा नहीं है। और वो प्लॉट भी घूमा हुआ है जिसमें कि नॉर्थ यहाँ पर आ गया और ईस्ट यहाँ पर आ गया, साउथ इधर और वेस्ट इधर, ये भी घूमा हुआ है। इसके अलावा अगर नॉर्थ हमारा इधर आता है, नॉर्थ यहाँ पर आया, साउथ यहाँ पर आ गया, ईस्ट यहाँ पर आया, वेस्ट आया यहाँ पर, ये भी घुमा हुआ है। ये सभी स्थितियाँ, कोई भी स्थिति आपके सामने आ सकती है, क्योंकि जब प्लॉट काटे जाते हैं, कॉलोनी बनाई जाती है, कुछ ही बनाया जाता है, तब चाहिए सरकार को या अथॉरिटीज़ को चाहिए कि कार्डिनल डायरेक्शन के हिसाब से ही प्लॉट को काटें, कॉलोनी को बसाएं, कॉलोनाइज़र को भी चाहिए। लेकिन हमेशा ऐसा नहीं हो पाता, क्योंकि जो पहले खेत होते हैं, खेत का जो रास्ता होता है उसकी मजबूरी होती है, जो चक्रोट होता है उसकी मजबूरी होती है, चकबंदी में जैसे भी रोड का निर्धारण होता है उसके हिसाब से दिशाएं कभी भी सीधी आमतौर पर नहीं आया करती। पर चलिए, ये दोष किसी का नहीं है, इसमें कोई दोषी नहीं है। हम बात कर रहे हैं कि हम कैसे निपटेंगे इससे। अब देखिए, अगर कोई भी प्लॉट मान लेता हूं कि इस तरह से बना हुआ है जिसमें कि जो नॉर्थ सेंटर में आया है या यहाँ पर आया या यहाँ पर आया, ये सब की सब जो तीनों स्थितियां होती हैं, इसमें आप मोटा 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 इसलिए कह रहा हूं कि आप क्योंकि कंसल्टेंट नहीं है आप, मैं तो एज कंसल्टेंट बहुत बारीकी में जाता हूं, मैं तो 100% एक्यूरेट लेकर चलता हूं, 1% भी गलती होने के चांसेस नहीं होते। लेकिन एक रॉ मैन होने के नाते, एक मतलब एक ऑर्डिनरी आदमी के होने नाते, ये सब के सब स्थितियां जो है नॉर्थ की ही बनती हैं। वो सिद्धांत जो कि नॉर्थ के लिए अप्लाई होते हैं वो नॉर्थ यहाँ आए, यहाँ पर आए, यहाँ पर आए, तीनों के लिए बिल्कुल सेम केस वहां पर निर्धारण होगा जब हम बात करेंगे किसी भी वॉशरूम की या टॉयलेट की। देखिए, दो स्थितियां मैंने एक बात आपको एक बार पहले भी समझाया था मैंने कि अगर हमारा कहीं पर वॉशरूम बना हुआ है, अगर इसमें कार्डिनल डायरेक्शन बन जाती हैं नॉर्थ ईस्ट, वेस्ट और साउथ, दक्षिण, उत्तर, पूरब, पश्चिम, अगर ऐसे बनता है तो मैंने आपसे कहा था कि टॉयलेट की सीट WC लगाने के लिए आपके पास ये तीन स्थितियां आती हैं। और आपके पास जो पानी अगर आपको लगाना है इसमें वाटर, यानी देखिए WC का मतलब लेटरिन सीट है, ये लेटरिन की सीट है, ये लेटरिन सीट है, ये है। साउथ ईस्ट में आ जाएगा, साउथ वेस्ट में आ जाएगी, नॉर्थ वेस्ट में आ जाएगी, लेकिन यहाँ अवॉइड करते हैं, यहाँ अवॉइड करते हैं, सीरियस नहीं है, यहाँ भी लगा सकते हैं, कोई सीरियस नहीं है। अब देखिए, यानी बैठने वाला का, सीट पर बैठने वाले का मुंह या तो दक्षिण में होगा या उत्तर में होगा या नॉर्थ में होगा या साउथ में होगा, ये होगी स्थिति। और ऐसी स्थिति के अंदर जो पानी के नल लगते हैं वो संपूर्ण नॉर्थ में, संपूर्ण ईस्ट में, कहीं पर भी पानी के नल, ये मैंने बनाए नल, कहीं भी लगा सकते हैं, चाहे शॉवर का है या हाथ धोने का है, वॉश बेसिन है। अब ये स्थिति हमेशा नहीं मिलेगी आपको। आज मैंने जो टॉपिक लिया है, अब मैं उस टॉपिक पर आता हूँ कि आपको ऐसी स्थिति मिलने वाली नहीं है। अब आपको स्थिति जो मिलेगी वो अगर घूमी हुई होती है, सपोज कि यहाँ पर नॉर्थ आ जाएगा, इधर ईस्ट आ जाएगा और इधर साउथ आ गया, इधर वेस्ट आ गया, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, अगर ऐसी स्थिति आती है तब आप क्या करेंगे। सबसे अच्छी स्थिति इस केस के अंदर आपको मिलती है WC के लिए, आप जो है फेस करेंगे नॉर्थ वेस्ट में। ना तो वेस्ट में फेस करना गलत, ना नॉर्थ में फेस करना गलत। तो नॉर्थ वेस्ट में अगर हम फेस करते हैं तो WC की जो है टॉयलेट सीट की फर्स्ट पोजीशन आती है इस तरह से।
सेकंड पोजीशन हमारी आती है तब जब हम लगाते हैं टॉयलेट की सीट को इस तरह से। दो पोजीशन हो गई। इसका मतलब ये हुआ कि हमें कभी भी कोई भी WC, कोई भी लैट्रिन की सीट इधर ऐसे नहीं लगानी चाहिए, क्योंकि जब मकान ऐसा होगा, जब मकान हमारा अपना कार्डिनल डायरेक्शंस पर घूमा हुआ होगा तो क्या हुआ, north, south, east and west. अब मकान ही अगर हमारा इस तरह से घूमा होगा तो निश्चित रूप से आपका जो पूजा स्थान बनेगा वो पूजा स्थान ऐसे कहीं बनेगा, यानी जब आप फेस करेंगे पूजा करते हुए तब आपका फेस जाएगा नॉर्थ ईस्ट में। तो जिधर हमने सूरज को जल दिया, जिधर हमने पूजा की, जिधर हमने गॉड को हमने जो है डिवोशन किया, हमारे इमोशंस वहाँ पर गए, उसी फेस में हमें टॉयलेट नहीं करना चाहिए। ये जो दोनों स्थितियाँ हैं जो रेड कलर से मैंने बनाई हैं, ये दोनों नेगेटिव होती हैं। और ऐसे केसेस के अंदर आपको चाहिए कि जो पानी है, वाटर नहाने के लिए और हाथ धोने के लिए, वो ये पूरी की पूरी नॉर्थ ईस्ट की दीवार, उत्तर पूरब जिसको हम कहते हैं ईशान, ये ईशान का जो एरिया होता है यहाँ पर कहीं पर भी नहाने के नल लगाए जा सकते हैं बड़े आराम से, सबसे ज़्यादा शुभ होते हैं। इसके बाद अगर नहीं फिट होते तो आपके पास में अभी आधी जगह और भी होती है, यहाँ पर भी पानी के नल हो सकते हैं, इसमें भी आधी में पानी के नल हो सकते हैं। इसका मतलब ये नटशेल में जो मेरा पर्पस था आज आपको समझाने का, वो ये था कि एक आदर्श टॉयलेट आपकी जो है नॉर्थ घूमे हुए प्लॉट के अंदर कैसे बनेगी। वो कुछ ऐसे बनेगी कि जिसके अंदर यहाँ पर हमारी उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम WC हमारी यहाँ पर आएगी या यहाँ भी, जहाँ भी इस जगह पर आ सकती है। उसके बाद आप नहाने के जो नल लगाएंगे वो यहाँ पर लगा दें कि जिससे कि आपका जो है ये शॉवर एरिया इसको बोलते हैं, नहाने का स्थान बाथ एरिया बन जाएगा। दरवाज़ा कहीं यहाँ भी हो सकता है, दरवाज़ा यहाँ भी हो सकता है, दरवाज़ा यहाँ भी हो सकता है, कहीं भी इसका डोर हो सकता है। मैंने आपसे कहा था कि वास्तव में अंदर के दरवाज़ों का कोई भी विचार नहीं होता, जहाँ चाहे वहाँ बनाएं। हाँ, टॉयलेट के दरवाजे को पूजा स्थान को फेस नहीं करना चाहिए, किचन को भी फेस नहीं करना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर जो है हमने लगा दिए अपने पानी के नल, डिफरेंट कलर यूज़ कर रहा हूँ ताकि आपको सुविधा रहे। यहाँ पर जो है हमारे पानी के नल हो सकते हैं आराम से, यहाँ भी हो सकता है और यहाँ भी हो सकता है। मुझे लगता है मैंने आपकी समस्या का समाधान कर दिया। और ये स्थिति तब भी होगी साथियों, ये स्थिति तब भी होगी जब ये नॉर्थ जो है यहाँ से हटकर थोड़ा सा अगर आगे आ जाएगा तब भी ये स्थिति ऐसे ही रहेगी। अगर ये नॉर्थ यहाँ ना हो करके यहाँ होगा तब भी ऐसी होगी, यहाँ होगा तब भी ऐसी हो सकती है, यहाँ होगा तब भी ऐसी हो सकती है, यहाँ होगा तब भी ऐसी हो सकती है। लेकिन यहाँ पर आने के बाद ये जो कोना आ गया, सॉरी यहाँ कोना जो है ये इस कोने के अंदर नहीं आएगा, यहाँ तक अगर नॉर्थ आपको यहाँ तक आता है तो आपके WC की स्थिति ऐसे बन जाती है। और अगर आपका जो है नॉर्थ कोने में आता है तब आपकी स्थिति नॉर्थ यहाँ पर इधर आ गया, साउथ यहाँ पर आ गया, ईस्ट और वेस्ट, पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण। सबसे बढ़िया टॉयलेट की स्थिति। पानी का नल हमने उत्तर में लिया, उत्तर पूरब में लिया, पूरब में लिया, WC लगाई हमने साउथ में, फेस कराया हमने नॉर्थ वेस्ट में, सबसे अच्छी पोजीशन होती है। साथियों ये टॉपिक छूट गया था पिछली बार और रिक्वेस्ट मेरे पास बहुत आई थी कि सर कुछ बताइए अगर प्लॉट घूम जाए हमारा, तो इसके बारे में बताया है। मुझे लगता है आपको आनंद आया, आपको बहुत अच्छा लगा और एक नहीं लाखों लोगों की समस्या का मैंने आज समाधान कर दिया। वो लोग जिनके प्लॉट घूमे हुए थे और वो फंस गए थे, क्योंकि जो वास्तु वाला बता रहा है वो सीधी दिशाओं के बारे में बता रहा है, घूमी दिशा के बारे में किसी को ज्ञान नहीं मिल पा रहा है। अगर आप भी उनमें से एक थे तो ये आपके लिए बहुत यूज़फुल है। और अगर आपने ये वीडियो पहली बार देखा था तो समझ गए होंगे ना, सब्सक्राइब कर लो, ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि आपके काम के होते हैं हर टॉपिक। आगे ज़िंदगी में आपने आगे बढ़ना है, आपको हेल्थ चाहिए, वेल्थ चाहिए, हार्मोनी चाहिए, आपको ज़िंदगी में विकास चाहिए, तो वास्तु के हिसाब से जो है ऊर्जाओं को अपने लिए, अपने भले के लिए यूज़ करना सीख जाओ। अगले वीडियो में फिर से आपसे मुलाकात करूंगा, एक नया टॉपिक लेकर आऊँगा, ऐसा ही टॉपिक जो कि आपके मन को उलझा रहा है बहुत देर से, सुलझाऊंगा आपकी उलझन को। तब तक के लिए दें आप मुझे इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद, thank you and take care.